हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं एनडीटीवी इस कंपनी के रिजल्ट के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। एनडीटीवी इस कंपनी के रिजल्ट की बात करें तो इस कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। सारी अमाउंट्स रिजल्ट्स के अंदर लैक्स के अंदर देखने को मिल जाती है, ठीक है। कंपनी के यहाँ पर से इनकम से शुरुआत करता है तो ten thousand total ten thousand eight hundred seventy four lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिलता है। Revenue from operation and other income को मिलाकर बाकी क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में ऑलमोस्ट यहाँ पर हंड्रेड लाख रुपीस के आसपास का इजाफा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम है वो कम होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो अलग अलग यहाँ पर से एडवर्टाइजिंग कॉस्ट एंड एम्प्लॉय की कॉस्ट, एम्प्लॉय की फीस एंड अलग अलग यहाँ पर कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर इस क्वार्टर के अंदर eight thousand eight hundred twenty seven lakh rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम आप लोग देखने जाओगे ना तो यार कंपनी की इनकम यहाँ पर थोड़ी बहुत बड़ी है और कंपनी के जो एक्सपेंस है वो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कम हो रहे हैं, जो कंपनी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंशन आइटम काटने के बाद कंपनी ने 1505 लाख रुपीस का कंपनी ने नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट में इजाफा आता हुआ नजर आ जाता है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट ऑलमोस्ट 50% करेक्ट होते हुए नजर आ जाता है, जो कंपनी के लिए बहुत ही बड़ी नेगेटिव चीज़ है। बाकी यार इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर की बात करें तो टू रुपीज़ का कंपनी का अर्निंग पर शेयर अभी ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के अर्निंग पर शेयर के अंदर भी गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों को मैंने दिखा दिया। आप लोग ऐसा बोल सकते हो कि यार कंपनी का जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट है एक ठीक ठाक रिजल्ट है, इससे यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंपनी को इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत थी। बाकी यार स्टैंडअलोन रिजल्ट भी कुछ खास अच्छा नहीं देखने को मिलता है। कंपनी के शेयर में टेक्निकल लेवल्स में अदानी के स्टॉक्स में बस इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि भाई ये जो कंपनियाँ हैं, कंपनी के स्टॉक्स है, वो यहाँ पर पूरे के पूरे न्यूज़ के बेस के ऊपर ट्रेड हो रहे हैं। अभी आप लोग टेक्निकल से यहाँ पर सपोर्ट्स एंड रेजिस्टेंस एंड वो सारी चीज़ें ट्राई करने जाओगे, वो सारी चीज़ें आप लोग देखने जाओगे ना तो यार कंपनी के शेयर में यहाँ पर कुछ भी वर्क नहीं करेगा, ठीक है। तो इसलिए मेरी तो आप लोगों को सलाह यही रहेगी, जो आप लोगों ने एनडीटीवी के अंदर इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ था पहले से, मतलब ऊपर के लेवल से या नीचे के लेवल से कहीं से भी, तो आप लोग प्रॉफिट में हो तो यार आप लोग रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो यार आने वाले समय में कंपनी का शेयर फिर से ये लेवल्स के आसपास आता है, मतलब यहाँ पर से तीन सौ रुपये के आसपास आता है तो यार इस कंपनी से निकल जाने की सलाह रहेगी, मेरी तो यही सलाह है। बाकी यार ये कंपनी आने वाले समय में बहुत बड़ी गिरावट दिखा सकती है। पहले भी ऐसी गिरावटें आई है कंपनी के शेयर में, ये कुछ चीज़ें हैं जो ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। भले ही अभी यहाँ पर अदानी ग्रुप है, अदानी अदानी ग्रुप है, ऐसा मत सोचना कि भाई कंपनी यहाँ पर से पहले गिरा था तो और अभी नहीं गिरेगा। कंपनी के ऊपर कर्जा भी बहुत है, ये बहुत सारे प्रॉब्लम्स है इस कंपनी को लेकर जो आप लोगों को मैं सही सही बताऊँ तो यार मेरे को लगता है कि यार ये कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। बाकी शॉर्ट टर्म में पैसा बन रहा है, शॉर्ट टर्म में पैसा बनाकर निकल जाओ, मेरी तो यही सलाह है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और जो लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड है और लॉस में है, उन लोगों को सलाह रहेगी क्या तीन सौ रुपये के आसपास कंपनी का शेयर आता है तो कम से कम लॉस में या थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिल रहा है उसमें भी निकल जाने की सलाह है, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन। बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.